नमस्ते दोस्तों, Puchhe Apna Sawal में आप सभी का स्वागत है मेरे यानी कि अंशु कुमार के साथ। दोस्तों, इस कार्यक्रम में आप हमसे खेती बाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हम देते हैं आपके सवालों के जवाब। तो अगर आपका भी है कोई सवाल तो देर किस बात की, तुरंत फोन उठाइए और अपना सवाल पूछिए। फोन के अलावा फेसबुक, व्हाट्सएप और ईमेल के जरिए भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और पूछ सकते हैं अपना सवाल। आज आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे कृषि विशेषज्ञ डॉक्टर अवधेश शुक्ला जी। शुक्ला जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
तो दोस्तों, अपने कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और फोन लगाते हैं Gurujan singh जी को, जो कि पंजाब के रहने वाले हैं। तो आइए बात करते हैं गुरुजन जी से और जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो।
हेलो, गुरुजन जी बात कर रहे हैं?
हाँ जी, हाँ जी मैडम जी, Gurujan singh बोल रहा जी।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
नमस्कार मैडम, डॉक्टर साहब नमस्कार जी।
सर, आपका सवाल आया था, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछे अपना सवाल।
हाँ मैडम, मैं लहसुन लाया आधा एकड़ जी, ਤੇ ਉਹਦੀਆਂ ਪੱਤੀਆਂ ਉੱਪਰੋਂ ਪੀਲੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਦੋ ਦੋ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਇੰਚ ਜੀ।
जी
हाँ देखिए, ऐसा है
जी।
हाँ जी।
कि जो लहसुन की आपकी पत्तियाँ पीली पड़ रही हैं तो उसमें मैं आपको दवा बताने से पहले एक दो बात पूछना चाहता हूँ आपसे।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
आप लहसुन लगाए हुए कितने दिन हो गए?
लहसुन तो लगाया दो महीना हो गया जी।
अच्छा, और दवा आपने कौन सी डाली थी?
दवा मैलाथीन ਦੀਆਂ दो तीन स्प्रेਆਂ हो गਈਆਂ ਜੀ। ਤੇ
देखिए, मैलाथियान जो दवा है ये कीड़ों को मारने की दवा है।
हाँ जी।
क्या उसमें कीड़ा लगा हुआ था पत्ती के ऊपर?
नहीं, कीड़ा तो कोई दिखाई तो देता नहीं जी।
हाँ, तो जब कीड़ा नहीं दिखाई देता तो मैलाथियान आपने डाली। मैलाथियान आपने कितनी डाली है, कितने हिसाब से डाली है आपने?
मैलाथियान आपने पंजाह एम एल के हिसाब से डाली है, तो, तो, सोलह लीटर तो पानी पर।
सौ, सौ एम एल पर लीटर।
हाँ जी। नहीं, नहीं, सौ, सोलह लीटर।
हाँ, तो दे, देखिए ऐसा है, मैलाथियान जो है दो दशमलव पाँच मिलीलीटर से एक लीटर में घोल बनाते हैं।
हाँ जी। ठीक है जी।
और अगर इससे ज़्यादा अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो इससे पत्तियों में स्कॉर्चिंग हो जाती है, पत्तियां झुलसने लगती हैं।
ठीक है जी।
तो ये आपने जो दवा डाली है ये ज़्यादा मात्रा में डाल दी है।
हाँ जी। ज़्यादा मात्रा में, ठीक है जी।
हाँ, ज़्यादा मात्रा में डाल दी है। अब कोई आपको दवा डालने की ज़रूरत नहीं है।
ठीक है जी।
और धीरे धीरे अब जो पत्तियां निकलेंगी वो झुलसेंगी नहीं।
ठीक है जी, धन्यवाद।
सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, ये सवाल पूछने के लिए। दोस्तों, एक निवेदन है आप लोगों से कि अगर आपके फसल में कोई रोग या कीट लगते हैं तो विशेषज्ञ की सलाह लेकर ही कोई दवाई का छिड़काव करें। तो दोस्तों, इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, राकेश कुमार जी से, जो कि हरियाणा के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो, राकेश कुमार जी बात कर रहे हैं?
हेलो। हाँ जी।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ नमस्कार जी।
सर आपका सवाल आया था।
हाँ जी, आया था सवाल है।
जी सर, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
सवाल मैडम ये था कि ये पोल्ट्री फार्म के लिए वो ये लेयर फार्म ठीक रहेगा कि बॉयलर फार्म ठीक रहेगा?
जी।
मुनाफे को, कौन से में ज़्यादा मुनाफा, कितनी लागत है?
जी।
तो देखिए, मुर्गी में सबसे बड़ी बात यह है कि मुर्गी में जो प्रजातियां हैं, पहले की प्रजातियां जो हैं वो हैं आपकी मुनारका, लेघान और रोड। आपका अंडा जो है ये देसी होने की वजह से महंगा बिकता है। आई बी आर आई ने जो ये बॉयलर वाला जो मुर्गियां हैं, श्यामा, निर्भीक, उपकारी और हितकारी निकाली है।
हाँ जी।
ये चार वैरायटीज़ हैं।
जी।
अब सवाल इस बात का है कि जो आप मुर्गी पालन करना चाहते हैं तो उसके लिए वो दो तीन बातों का ध्यान रखें। एक तो उसका जो आप बाड़ा बनाएंगे वो आपका जालीदार होना चाहिए, उसकी दीवारें, नमी नहीं उसमें रहना चाहिए। नमी के लिए धान की भूसी नीचे बिछाना चाहिए और बीमारी के लिए इसमें टीकाकरण जरूर करा दें।
हाँ जी।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और ये सवाल पूछने के लिए। तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, Mehtab alam जी से, जो कि उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। हेलो, Mehtab alam जी बात कर रहे हैं?
हेलो जी मैम।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
जी मैम बोलिए।
सर आपका सवाल आया है।
जी जी।
सर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
मैम हमारा सवाल ये है कि हम अपने खेत में तो घास की खरपतवार के लिए छिड़काव किए थे और उसमें हमारी गलती ये हुई कि उसमें दो दवा मिक्स हो गई, टोटल और नाबूद,
जी। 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 जी।
और उसकी वजह से वो गेहूं जल रहा है हमारा। इसी के लिए हमको सोल्यूशन चाहिए सर।
देख देखिए, ऐसा है कि जो गेहूं अब आपने खरपतवार नष्ट करने के लिए जो दवा डाली है,
जी सर।
वो दवा से अब जल रहा है, तो उसके लिए निवारण करना अब उसका वो नहीं है। अब सिर्फ ये है कि उसमें आप प्रॉपर वे में सिंचाई कर दें ताकि उसमें पौधे में अच्छी तरीके से नमी बनी रहे।
हम्म। अच्छा।
और धीरे धीरे अब जो पत्तियां निकलेंगी वो फिर उनमें झुलस झुलस नहीं होगी।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और ये सवाल हमसे पूछने के लिए। तो दोस्तों फिलहाल यहाँ वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद बात करेंगे कुछ और कॉलर्स से और देंगे उनके सवालों के जवाब। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक।
जी मैम, मुझे ये पूछना था कि नीम के द्वारा कीटों का कैसे उपचार करें?
नीम जो है, नीम की पत्ती, नीम की निवौली।
जी सर।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है Puchhe Apna Sawal में। दोस्तों, इस कार्यक्रम में आप हमसे खेती बाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हम देते हैं आपके सवालों के जवाब। तो अगर आपका भी है कोई सवाल तो देर किस बात की, तुरंत फोन उठाइए और अपना सवाल पूछिए। चलिए फिलहाल अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, Rahul Singh जी से, जो कि हरियाणा के रहने वाले हैं। तो आइए बात करते हैं राहुल जी से और जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो।
राहुल जी बात कर रहे हैं।
जी।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
जी मैम।
सर आपका सवाल आया है, सर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
जी मैम, मुझे ये पूछना था कि नीम के द्वारा कीटना कीटों का कैसे उपचार करें?
जी
देखिए, नीम जो है, नीम की पत्ती, नीम की निवौली,
जी सर। जी।
ये दोनों ही जो है कीट उपचार में काम आते हैं। अब देखिए कैसे उपचार करेंगे आप समझ लीजिए।
जी।
10 किलो आप पत्ती लीजिए नीम की और उसको आप 10 लीटर पानी में उबालिए।
जी।
जब 5 लीटर पानी रह जाए तब उसमें 1 किलो लहसुन खूब कुचल करके अच्छी तरीके से पानी को छान करके उसका पानी 5 लीटर और उसमें लहसुन डाल दीजिए और 200 ग्राम तंबाकू की डस्ट, धूल, उसको डाल दीजिए। अब रात भर रखा रहने दीजिए और रात भर रखा रहने के बाद इसको अच्छी तरीके से छान लीजिए ताकि छिड़काव करने वाली मशीन में कोई चीज़ ना फंसे। अब जो आपने ये तैयार किया है, 5 लीटर तैयार किया है, इसको 50 लीटर पानी में आप डाल करके और आपको छिड़काव के लिए तैयार हो जाएगा। इससे आपके रस चूसने वाले, काटने वाले कीड़े दोनों ही नष्ट हो जाएंगे।
जी
दूसरा ये है कि अगर आपने बिनौली, निवौली जो है इसकी निवौली जो गिरती है उसको इकट्ठा करके रख लीजिए और सुखा लीजिए, लेकिन 8 महीने से ज़्यादा नहीं रखनी, 8 महीने के बाद बेकार हो जाती है।
जी सर।
तो अगर इसको आप पीस करके और इसको रात भर पानी में भिगो देंगे और सुबह को छान करके अगर इसका भी छिड़काव करेंगे निवौली से के सत से, तो इस, आपके कीट इससे भी मर जाएंगे। इतना आप नहीं कर सकते हैं तो आप नीम का तेल ला करके, नीम का तेल का 5% का घोल बना करके और उसका भी छिड़काव करेंगे तो उससे भी कीड़े मर जाएंगे।
जी जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और ये सवाल पूछने के लिए।
Thank you sir.
तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, संदीप सिंह जी से, जो कि मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो संदीप जी बात कर रहे हैं?
हेलो जी मैम। जी मैम जी।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
जी मैम।
सर आपका सवाल आया है।
मैम मैंने गेहूं बोया था
जी
एक एकड़ में, तो उसमें आ, अभी बोया ही था तो उसमें ऊपर से नहर का पानी आ गया तो पूरा गेहूं डूब गया, तो उसके कारण गेहूं जमा नहीं ठीक से, तो अभी वो पूरी मतलब फसल कहना चाहिए खराब हो गई है।
जी
तो अभी उसमें कुछ और बो सकते हैं क्या? अभी क्या बो सकते हैं उसमें?
देखिए, अब आपके लिए अच्छा ये रहेगा कि अगर आपके शहर के पास
जी सर।
सब्जी की सप्लाई अच्छी होती है
हाँ सर।
तो आप मटर बो दें।
अभी मटर लेट नहीं होगा सर?
देखिए, जो ऐसा है मटर में जो सितंबर से भी बोई जाती है और उसके बाद लेट वैरायटी भी बोई जाती है, तो उसमें यह है कि आपको जब तक ये मटर ख़त्म हो जाएगी और जब आपकी मटर बाद में लेट तैयार होगी तो आपको अच्छे अच्छे पैसे मिल जाएंगे।
अच्छा। हाँ। जी सर जी।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए। तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, यशवंत जी से, जो कि झारखंड के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो।
हेलो, यशवंत जी बात कर रहे हैं?
हाँ।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
जी।
सर आपका सवाल आया था, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
मेरा सवाल था कि आम के बगीचा में और चीज किस चीज का खेती कर सकते हैं जैसे छाँव में?
जी
देखिए, आम का जो आपने बगीचा लगाया है वो कितने वर्ष का हो गया है?
जी सर। सब सर दस ग्यारह साल का हो गया।
दस ग्यारह साल का हो गया है।
जी।
आपने लाइन से लाइन की दूरी और पौधे से पौधे की दूरी कितनी, दस मीटर रखी है या इससे कम रखी है?
से लगभग पच्चीस फीट है सर।
पच्चीस फीट, मतलब आठ मीटर पे आपने लगाया है।
जी। जी सर।
अब ये बताइए, पेड़ से पेड़ मिल गए हैं या अभी सूरज का प्रकाश जो है वो उस पर ज़मीन पर पड़ता है?
कुछ में तो मिल गया सर, छाँव हो गया है और कुछ में अभी नहीं हुआ है।
देखिए, जिसमें नहीं हुआ है उसमें आप हल्दी लगा सकते हैं, बहुत अच्छी आपको पैदावार मिलेगी। दूसरे ये है कि आप रबी के दिनों में गेहूं भी इसमें आप उगा सकते हैं।
जी सर। आदि का हो सकता है सर?
क्या चीज़?
अदरक, अदरक कर सकते हैं।
आदि, ओल।
हाँ, अदरक भी हो सकती है इसमें।
ओल का भी हो सकता है। और जहाँ छाँव हो गया वहाँ पर नहीं होगा सर?
देखिए, जहाँ पर छां हो गई है वहाँ पर हो तो जाएगी, लेकिन पैदावार उसकी कम हो जाएगी, इसलिए कि वो ढक जाने की वजह से, सूरज का प्रकाश ना बनने की वजह से पत्तियों के द्वारा जो खाना बनाया जाता है वो सूर्य के प्रकाश में ही बनता है।
जी। जी। जी।
तो अगर सूरज कम मिलेगा तो खाना कम बनेगा, पौधा कमजोर रहेगा, फसल कम होगी।
हम्म।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, ये सवाल पूछने के लिए।
कोई सवाल।
सर जैसे कि आम के बगीचे में मैंने बहुत जाम, जामुन भी देखा है, तो क्या जामुन की खेती भी कर सकते हैं?
देखिए, आम के बगीचे में जामुन की खेती नहीं होती है, बल्कि उसको का चारों तरफ उसके आम के बगीचे के चारों तरफ जामुन के पेड़ लगा देते हैं।
मतलब पेड़ लगता है।
लेकिन ये कहो कि अगर आम के बगीचे के भीतर जामुन का पेड़ लगाएं तो जामुन का पेड़ आम के पेड़ से काफ़ी बड़ा होता है, तो वो आम के पेड़ को ढक लेता है।
जी। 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 तो दोस्तों फिलहाल यहाँ रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद बात करेंगे कुछ और कॉलर से और देंगे उनके सवालों के जवाब। यहाँ एक छोटा सा ब्रेक।
मैडम यही पूछा था कि हाइब्रिड सीड production को सीखना चाहता
जो हाइब्रिड सीड का production करते हैं उसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी,
जी सर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है puchhe apna sawal में। दोस्तों अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं अपने अगले कॉलर से जो कि राजस्थान के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। हेलो,
हाँ जी हेलो, कौन?
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ जी हाँ जी मैडम बोलिए।
जी सर, आपका सवाल आया था, सर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछे अपना सवाल।
मैडम यही पूछा था कि हाइब्रिड सीड production को सीखना चाहता हमारे यहाँ ये संगठन एरिया में, तो कोई आपके कंसल्टेंट है तो ये व्हाट्सएप के थ्रू जोड़ दीजिए आप हमें।
जी, यानी कि हाइब्रिड सीड के बारे में, हाइब्रिड चिली सीड के बारे में आप जानना चाहते हैं।
हाइब्रिड सीड production जो है ना।
जी हाँ।
देखिए जो हाइब्रिड सीड का production करते हैं उसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि पहले तो हम हाइब्रिड वैरायटीज़ का अच्छा सिलेक्शन करते हैं, उसके बाद अच्छी तरीके से उसका ट्रीटमेंट करके, बीज उपचार करके और उसको फसल को हम जब लगा देते हैं तो लगाने के बाद जिस वक्त फ्लावरिंग स्टेज शुरू होती है तो स्टार्टिंग में जो फ्लावर्स खिलते हैं, जो पूरी तरीके से खिल जाते हैं, उन फूलों को तो हम निकाल देते हैं, पूरे गुच्छे गुच्छे को निकाल देते हैं।
जी सर। जी जी। हम्म, जी। जी जी। हम्म,
जो हमारे फूल लंबे और अधखिले फूल होते हैं, मतलब गुब्बारा टाइप के हैं, मतलब खिल नहीं पाते हैं, उन फूलों को क्या करते हैं कि बन, उसमें बंधीकरण और परागण का काम शुरू करते हैं और उसको चिमटी की सहायता से पहले उसको बंध्याकरण करते हैं और उसके बाद फिर उन फूलों को ढक देते हैं।
हम्म,
और ये काम शाम के टाइम पे किया जाता है, दिन में नहीं किया जाता।
यहाँ पे हमारे कई कंपनी जो है ना इसका कॉलीफ्लावर का हाइब्रिड सीड लेती है, जैसे सिंजेंटा भी लेती है, सेमिनिस लेती है, जो गोल्डन सीड वाले लेते हैं, वो तो सेल्फ पॉलिनेटेड जो है ना वो उसमें वो पॉलिनेशन वैसे नहीं कराते, चिमटी से नहीं कराते।
देखिए ऐसा है कि जो आप इस तरीके का सीड अगर आप चाहते हैं तो आप भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली पूसा इंस्टीट्यूट से ले सकते हैं।
जी।
नहीं तो जो इसका जो हाइब्रिड का सीड जो बनाया जाता है उसमें उस वैज्ञानिक को ये मालूम होना चाहिए कि जब हमने बोया है और जब वो उसका हम बना, सीड बनाने के लिए खेत में सीड बना रहे हैं तो उसको इतना ज्ञान होना चाहिए कि कौन सा नर है और कौन सा मादा है।
जी। जी। जी जी जी।
तो नर के हम निकाल करके उसके जो है हमारा पुंकेसर जो होता है जिसे कि एंथर कहते हैं, इनको निकाल करके अलग कर लेते हैं और उसके बाद मादा के जो बंध्यीकरण करा करके हमने छोड़ रखा है उस पर उसको बुरुश के सहायता से उसका हम क्रॉस कराते हैं।
जी।
तो ये काम जो है वो साधारण आदमी नहीं कर सकता।
यहाँ पे जैसे गंगानगर एरिया में कॉलीफ्लावर का सीड के मल्टीनेशनल कंपनियां लेती हैं, हाँ, तो वो हमारे भी कुछ जैसे फार्मर जानकार हैं जो उन लेते हैं, तो अगर हमें आप वो सीड अवेलेबल करवा दें
जी
जी।
Greentv के माध्यम से तो हम उसे मल्टीप्लाई कर लेंगे जी।
ठीक है, तो बहुत अच्छा है ये आपका।
जी सर।
तो इसके लिए सबसे बेस्ट है ये है कि सीड आप आईआरआई से लें।
जी।
अच्छा, I R I से जी सर।
हाँ।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए।
तो सर वो तो, तो।
तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, Satveer yadav जी से, जो कि हरियाणा के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो।
हेलो, Satveer yadav जी बात कर रहे हैं।
हाँ जी मैम।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से। सर आपका सवाल आया था, सर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछे अपना सवाल।
जी। हाँ मैडम, उसी के बारे में हम पूछना चाहते हैं कि किस तरह क्या होती है खेती?
जी सर।
देखिए, लिली को हम शरद ऋतु में लगाते हैं।
शरद ऋतु में?
हाँ, मतलब ये अक्टूबर नवंबर में लगाई जाती है।
अच्छा, अक्टूबर नवंबर में।
हाँ, और इसके बल्ब होते हैं, इन बल्बों को लगाते हैं।
अच्छा, बल्ब होते हैं सर इसके।
हाँ, और ये बड़े नाजुक होते हैं। ये बल्ब जो हैं जब तैयार होते हैं, ये फसल एक बार लगाने के बाद तीन साल तक चलती है।
जी।
उ, उसके उ,
अच्छा अच्छा, एक ही बार लगाने के बाद तीन साल तक चलती है लगातार।
हाँ, अब इसके जो बल्ब बाद में निकालते निकालते हैं, इनको कोल्ड स्टोर में रखना चाहिए, नहीं ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं।
जी। अच्छा।
और उसके बाद दोबारा फिर इन्हीं को फिर से हम जब दूसरी बार फसल देना शुरू करेंगे तब इनको लगाएंगे। पहली बात। अब बात आती है दूसरी कि हम कौन सी प्रजातियों का इस्तेमाल करें।
अच्छा जी। जी।
तो एक आती है एशियाटिक लिली।
अच्छा जी।
हाँ, और देखिए इसको लिली को लिलियम भी कहते हैं।
हाँ, लिलियम भी कहते हैं सर जी।
हाँ, इसका बॉटनिकल नेम लिलियम भी है। तो अगर कहीं आपको लिली के जगह पे कोई ये कहे लिलियम तो एक ही बात है।
हम्म हम्म, ठीक है जी।
दूसरा, दूसरी जो हाइब्रिड वैरायटीज आती हैं उसमें कई रंग की आती हैं, हाइब्रिड सफ़ेद, हाइब्रिड गुलाबी, हाइब्रिड नारंगी।
हम्म। जी।
अच्छा, इसकी जो ऊंचाई होती है, कभी कभी इसकी ऊंचाई जो हाइब्रिड वाली है वो छः फीट तक ऊंची हो जाती है।
छः फीट तक।
हाँ, अब करना यह है कि पहली साल आप खेत की तैयारी करें अच्छी तरीके से, पहले मिट्टी पलटने वाले हर से या डिस्क हैरो से इसकी जुताई करें।
जी।
जुताई करने के बाद 300 से साढ़े तीन सौ क्विंटल पर हेक्टर गोबर की खाद या कंपोस्ट खाद खेत में डाल के मिलाएं।
जी। जी।
फिर 120 किलो नाइट्रोजन, 60 किलो फास्फेट, 40 किलो पोटाश, इसको आप अंतिम जुताई पर
जी। जी।
में से आप पूरा पोटाश और पूरा फास्फेट आप और आधा आप जो है वो नाइट्रोजन लेकर के खेत में मिला दें।
जी।
और उसके बाद इन बल्बों को जब लगाएंगे तो आप इस बात का ध्यान रखें कि बल्ब जो है उल्टे नहीं लगने चाहिए।
जी।
इनमें क्या है कि इसका ऊपर का साइड जो है पॉइंट, एक पॉइंट होता है, इसमें पॉइंट ऊपर रहना चाहिए जिससे किल्ला निकलेगा।
जी। सर वो तो एक ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी ना, ये तो लगाने की किसी एक्सपर्ट को लाना पड़ेगा, गार्डनर को, माली को।
देखिए, माली को भी आप ले सकते हैं, कुछ नहीं तो मैं आपको बहुत सादा तरीके से समझा रहा हूँ।
जी।
देखिए, जो बल्ब है, जैसे जैसे आपने प्याज देखा है, प्याज, तो उसमें नीचे एक जड़ होती है और ऊपर आप उसी में से किल्ला निकल जाता है।
जी। हाँ खूब।
अगर प्याज को रख देते हैं तो उसमें से जमना शुरू हो जाता है।
बिल्कुल। हाँ जी।
बिल्कुल इसी तरीके की ये गांठ होती है, इसे बल्ब कहते हैं।
जी।
तो जो ऊपर किल्ला निकलने वाला जो है उसको ऊपर रखें, उल्टा ना लग जाए।
अच्छा अच्छा अच्छा। ये डायरेक्शन कुछ उसमें सिम्टम है ऊपर और नीचे का भी किस तरह ऊपर का?
हाँ, उसको आप देखने से ही पता चल जाएगा आपको।
अच्छा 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 अच्छा।
हाँ, तो हाँ, अब अब आपने उसको लगा दिया।
प्याज की तरह है मतलब। जी।
लगाने के बाद आप ये इस बात का ध्यान रखें कि नमी पर्याप्त मात्रा में खेत में होनी चाहिए।
हाँ वो तो पानी देने से मॉइस्चर रहेगा, पानी लगाना पड़ेगा।
नहीं, पानी लगाने के बाद तुरंत नहीं देना है, इसीलिए पहले नमी होनी चाहिए।
अच्छा अच्छा।
खेत की तैयारी करने के बाद जब हम लगाएंगे तभी नमी होनी चाहिए।
सर एक बल्ब की कितनी कीमत है?
देखिए, एक बल्ब की कीमत तो मैं आपको इस समय नहीं बता सकता हूं क्योंकि इसकी कीमत घटती बढ़ती रहती है।
फिर भी अप्रोक्सीमेट?
अप्रॉक्सीमेट मेरी समझ में पंद्रह रुपये से लेकर के और दस रुपये तक का आपको मिल जाएगा।
राइट सर राइट। हाँ जी। तैयार कितने दिन में हो जाता है ये?
देखिए, ये जो है मैंने आपको बता दिया कि ये जब आप लगाएंगे तो साठ पैंसठ दिन के बाद फ्लावरिंग शुरू हो जाएगी इसकी।
अच्छा, साठ से पैंसठ दिन में।
हाँ, फ्लावरिंग शुरू हो जाती है।
अच्छा अच्छा, फ्लावरिंग शुरू हो जाती है।
अच्छा, और इसका जो फ्लावर काटते हैं तो जब डंठल अच्छी तरीके से बढ़ जाता है और फूल अर्ध अवस्था में, अगर दूर हमें कहीं भेजना है तो पूरा खिला हुआ फूल होने पर नहीं काटना चाहिए, उससे पहले ही काट लेना चाहिए डंठल सहित।
जी। जी। अच्छा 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 अच्छा।
नीचे से डंठल से काट लेते हैं।
हाँ तो मार्केट में, हाँ मार्केट में पहुंचते पहुंचते मतलब खिल जाएगा।
और हाँ, और सबसे बड़ी बात यह है कि जब हम काटते हैं तो इसको तुरंत बाल्टी में पानी होना चाहिए, उसमें डालते रहते हैं।
अच्छा जी।
और बाद में इसके जो है वो पैकिंग करके हम पंद्रह पंद्रह बीस बीस डंठल का एक बना लेते हैं बंडल।
अच्छा, के साथ होता है इसका, जैसे ये और फ्लावर होते हैं उस तरह।
जी, जैसे आपने झरवेरा अगर देखा हो, कहीं झरवेरा की खेती होती है, उसमें भी डंठल के साथ।
सर हाँ, यही मैं पूछना चाहूंगा कि फिजिकली मैं देखना मांगता हूँ, तो उसके एक दो एड्रेस प्लीज मुझे देने से कष्ट करें।
तो देखिए ऐसा है कि आपको झरवेरा की खेती के बारे में आपको एक एपिसोड हम दिखा देंगे।
हम्म।
हरियाणा में झरवेरा की खेती बहुत ज़्यादा होती है।
जरबेड़ा, अच्छा।
हाँ, तो उसको आप देख करके लिली की खेती कर सकते हैं।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और ये सवाल पूछने के लिए। आशा करती हूँ कि आपके सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। सर, आपने बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी है सभी कॉलर्स को। आप हमारे स्टूडियो में आए और आपने कीमती समय हमें दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपको भी धन्यवाद।
तो दोस्तों, अगर खेती-बाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए कोई भी सवाल आप भी पूछना चाहते हैं तो तुरंत फ़ोन उठाइए और अपना सवाल पूछिए। फ़ोन के अलावा फेसबुक, व्हाट्सएप और ईमेल के जरिए भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और पूछ सकते हैं अपना सवाल। फिलहाल आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त और देखते रहिए Green TV. नमस्ते।